नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। आपका स्वागत है Pyara Hindustan पर। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, Delhi के बहुचर्चित शराब घोटाले में Supreme Court की तरफ से Manish Sisodia को राहत नहीं दी गई है। यहां पर याचिका खारिज हो चुकी है। Manish Sisodia का सबसे बड़ा ब्रेक इस शराब घोटाले को लेकर के, जो यहां पर अभिषेक मनु सिंघवी Congress के यहां पर नेता हैं, लेकिन यहां पर गए थे Manish Sisodia के फेवर में Supreme Court और यहां पर दरवाजा खटखटाया था। हाल ही में जो गिरफ्तारी की गई यहां पर CBI की तरफ से Manish Sisodia की, क्योंकि Manish Sisodia जांच में बिल्कुल भी सहयोग नहीं कर रहे थे CBI का। जो भी सवाल यहां पर CBI की तरफ से पूछे जा रहे थे उसका गोलमोल जवाब जो है वो यहां पर दिया जा रहा था Manish Sisodia की तरफ से। या फिर अगर बात की जाए तो जिन सवालों को लेकर के CBI जवाब लेना चाहती थी वहां पर कोई भी जवाब जो है वो यहां पर Manish Sisodia ने नहीं दिए, जिसके बाद CBI ने दलील दी थी कि हमें पांच दिन का समय चाहिए, पांच दिन जो है रिमांड पर दिया जाए यहां पर Manish Sisodia को, जिसके बाद चार मार्च तक की रिमांड पर CBI को जो है यहां पर दे दिया गया Manish Sisodia को। और उसके बाद यहां पर सीधे तौर पर अगर बात की जाए तो Manish Sisodia पहुंच गए Supreme Court में। एक बेसिक सा यहां पर कानून है कि अगर आपको जाना है तो आप निचली अदालत से शुरू करेंगे, लेकिन यहां पर अगर बात की जाए तो क्या आम आदमी पार्टी ये सोचती है कि Delhi में बैठे हैं तो हम सीधे जो है Supreme Court जा सकते हैं, और यहां पर सीधे तौर पर फटकार लगाई है Supreme Court ने कि आप यहां पर क्यों आए हैं, आपको अगर जाना है तो आप high court में जा सकते हैं, सीधे Supreme Court आने का क्या मतलब है। अगर बात की जाए तो इसमें डबल बेंच, जिसमें जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और उनके साथ जस्टिस नरसिम्हा जो है इस बेंच की सुनवाई कर रहे थे। अगर बात की जाए तो चार बजे का समय दिया गया था आज अट्ठाईस फरवरी का, और उसके बाद वहां पर जो दलीलें रखी गई उसको जो है पूरी तरह से खारिज कर दिया, यहां पर उस याचिका को खारिज कर दिया जिसमें जमानत की मांग की जा रही थी यहां पर Manish Sisodia के लिए। बहरहाल अगर बात की जाए तो यहां पर जो अपडेट है Supreme Court से सामने आ रहा है उसमें जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि आपको high court जाना चाहिए था, सीधे Supreme Court से जमानत क्यों मांग रहे हैं यहां पर Manish Sisodia, और अनुच्छेद बत्तीस के तहत यहां पर क्यों आए हैं, ये अच्छी और स्वस्थ परंपरा नहीं है। तो फटकार लगी है बहुत बड़ी आम आदमी पार्टी को, जो लगातार अपने आप को खुद ही सर्टिफिकेट बांट रही है कट्टर ईमानदारी का, और उस कट्टर ईमानदारी के पीछे छिपा हुआ है बहुत बड़ा शराब घोटाला कि किस प्रकार से उस नीति के नाम पर जो आ, कुछ कारोबारी थे उनको जो है फायदा पहुंचाया जाता है। अभी नीति आती भी नहीं है लेकिन उसकी कॉपी जो है ये Manish Sisodia के थ्रू उन कारोबारियों के पास पहुंच जाती है। इसमें यह भी बड़ा खुलासा हुआ था कि एक सौ सत्तर फोन का इस्तेमाल किया है यहां पर Manish Sisodia ने। एक आम इंसान जो है वो क्यों सत्तर फोन, एक सौ सत्तर फोनों का इस्तेमाल करेगा, क्योंकि अगर बात की जाए यहां पर अपने आप को लगातार आम आदमी आम आदमी का टैग दिया जाता है आम आदमी पार्टी के नेताओं की तरफ से। उसके अलावा अगर बात की जाए तो एक दिन में तीन फोन जो है वो नष्ट किए थे यहां पर, यह भी खबर सामने आई थी Manish Sisodia ने। अगर वो यहां पर इतने कट्टर ईमानदार हैं, अगर यहां पर कुछ नहीं किया Manish Sisodia ने, तो आखिरकार क्यों इन फोनों का इस्तेमाल किया गया, क्यों बार बार सिम बदले गए, क्यों बार बार सिम तोड़े गए, इसी का जवाब जो है वो यहां पर जनता जानना चाह रही है। लेकिन दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं वो लगातार इस बात की कवायद कर रहे हैं कि देखिए शिक्षा में हमने जो है कितना बेहतरीन काम किया। लेकिन यहां पर बात हो रही है शराब घोटाले की। अगर बात की जाए तो Manish Sisodia के पास तैंतीस में से अट्ठारह विभाग हैं Delhi के अंदर और वहां पर उनसे सवाल किए जाते हैं इस शराब घोटाले को लेकर, क्योंकि अगर बात की जाए शिक्षा मंत्री के साथ साथ शराब मंत्री भी हैं Manish Sisodia. इस बात को नहीं भूलना चाहिए जो बार बार आम आदमी पार्टी आकर के पोर्ट्रे करने का प्रयास कर रही है कि शिक्षा में हमने क्रांति लाई, इसलिए जो है BJP हमारे पीछे बढ़ गई। लेकिन अगर बात की जाए तो यहां पर यह शराब घोटाले की बात चल रही है और कुछ ही दिनों में एक और बड़ा खुलासा होगा, वो होगा जासूसी कांड को लेकर के, क्योंकि उस जासूसी कांड में भी अब CBI ने जो है अपनी इंक्वायरी शुरू कर दी है। अगर बात की जाए तो उसके उस, उस टाइम विजिलेंस जो डिपार्टमेंट है उसके प्रमुख भी Manish Sisodia हैं। तो यहां पर चौतरफा Manish Sisodia जो है घिरे हुए दिखाई दे रहे हैं, जिनके लिए कभी अरविंद Kejriwal भारत रत्न की मांग कर रहे थे शिक्षा में बदलाव के लिए, शिक्षा में क्रांति के लिए, अब वो कहीं ना कहीं उस शराब घोटाले में फंसते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर बात की जाए तो Supreme Court का दरवाजा जो है खटखटाया था और बार बार संजय सिंह ये कह रहे थे हम जो है कोर्ट जाएंगे, कोर्ट जाकर के हम जो है बेल लेकर के आएंगे, जमानत लेकर के आएंगे। लेकिन इस बात का जवाब एक भी आम आदमी पार्टी का नेता नहीं दे रहा है कि आखिरकार जो सवाल पूछे जा रहे हैं Manish Sisodia से, उन सवालों का जवाब क्यों नहीं दिया जा रहा। दिनेश अरोड़ा जो यहां पर एक मुख्य अहम कड़ी हैं, जिन्होंने बताया किस प्रकार से वो कमीशन अपने आप बारह परसेंट हो गया, जिस बारह परसेंट को लेकर के लगातार जो है वो bhartiya janta party सवाल पूछ रही है, ना उसका कोई प्रोसेस आया, ना कहीं पर उसके लिए डिस्कशन हुआ। लेकिन सीधे तौर पर Manish Sisodia ने बिना किसी से बात किए उसमें जो है चेंजेस कर लिए, उसको लेकर के कोई भी जो है प्रूफ यहां पर Manish Sisodia की तरफ से पेश नहीं किया जा रहा है। क्यों इन फोनों का इस्तेमाल किया गया उसको लेकर के कोई भी प्रूफ जो है Manish Sisodia की तरफ से यहां पर पेश नहीं किया जा रहा है। और दूसरी तरफ अगर बात की जाए जो लगातार छापेमारी हुई है, जिस छापेमारी पर हमेशा से सवाल उठाए हैं यहां पर आम आदमी पार्टी ने, उस छापेमारी में चौदह जनवरी को हाल ही में जो सिस्टम जब्त करके लेकर गए थे यहां पर Manish Sisodia के ऑफिस से, उसमें से फाइल्स डिलीट मिली थी। जी हां, ध्यान दीजिएगा इस बात को, फाइल्स डिलीट मिली थी, जिसके बाद जो फॉरेंसिक टीम है, फॉरेंसिक टीम ने उसमें उस डेटा को रिकवर किया, जिसके बाद पता लगा कि किस प्रकार से Manish Sisodia ने इस सिस्टम के थ्रू, क्योंकि Manish Sisodia के ऑफिस में ये सिस्टम था, इससे जो है वो यहाँ पर ये मैसेजेस भेजे गए हैं। यहाँ पर पूरा का पूरा जो इस शराब नीति को लेकर के कारोबारियों के साथ क्या क्या साझा करना है वो पहले से किया जा चुका है। एक डिजिटल डिवाइस उन्नीस अगस्त को जो इस मामले में सबसे पहले छापेमारी हुई थी, उसमें एक डिजिटल डिवाइस जो है वो जब्त किया गया था। तो कई सारे अहम पहलू जो है इसमें निकल करके आ रहे हैं। लेकिन अगर बात की जाए आम आदमी पार्टी के जितने भी नेता हैं उनसे जब इस बारे में सवाल पूछा जा रहा है तो उनके जवाब क्या आते हैं कि तीन घंटे के लिए CBI ईडी दे दो, Modi को अंदर डाल देंगे, अडानी को अंदर डाल देंगे, Amit Shah को अंदर डाल देंगे। लेकिन इस शराब घोटाले को लेकर के जो सवाल पूछे जाते हैं उस पर एक भी जवाब किसी भी आम आदमी पार्टी के नेता के पास नहीं है। उनके पास जवाब क्या होते हैं कि Manish Sisodia की पत्नी घर पे अकेले, हम उनसे मिलकर के आ रहे हैं। ये इन राजनेताओं की अगर बात की है तो यहाँ पर इनकी राजनीति परंपरा देखने को मिल रही है। भगवंत मान यहाँ पर पहुंच गए Manish Sisodia के घर में गिरफ्तारी होने के बाद, ये पोर्ट्रेट दिखाने के लिए कि देखो वो तो स्वतंत्रता सेनानी की तरह यहाँ पर काम कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अगर बात की जाए खुद Punjab में इस समय जो कंडीशन है, जो कानून व्यवस्था इस समय बनी हुई है, उसको लेकर के भगवंत मान का एक भी स्टेटमेंट सामने नहीं आ रहा है। खुलेआम यहां पर तलवारें चलाई जा रही हैं वहां पर पुलिस वालों पर, उसको लेकर के बिल्कुल भी भगवंत मान जो है आ, उस चीज़ को सीरियस नहीं ले रहे, उस चीज़ पर कोई बात नहीं कर रहे, Punjab के लोगों की बात नहीं कर रहे, लेकिन उनको दर्द इस चीज़ का है कि Manish Sisodia क्यों आखिरकार यहाँ पर गिरफ्तार हो गए, क्यों उनको CBI ने गिरफ्तार कर लिया। और कुछ दिन पहले आपको बता दें, यही अरविंद Kejriwal जो आज आकर के इतनी जो है बातें कर रहे हैं, कुछ दिन पहले एक टीवी डिबेट पर बैठे हुए थे और उसमें आकर के इन्होंने कहा था कि अगर Manish Sisodia ने कुछ किया है तो उसको जो है जेल में क्यों नहीं डाला जा रहा, वो तो बेचारा ईमानदार है, वो जो है हर चीज में जो है यहाँ पर सहयोग करेगा और अगर उसने कुछ किया है तो उसको जेल में डालो, उसको गिरफ्तार क्यों नहीं करती CBI. अब जब CBI ने गिरफ्तार कर लिया है तो यहां पर आम आदमी पार्टी क्या कह रही है कि हमसे डर चुके हैं, हमसे बुखला गए हैं, इसीलिए यहां पर ये एक्शन लिया जा रहा है। अगर बात की जाए तो जो सहयोग की बात की थी, क्यों यहां पर जवाब नहीं दिए जा रहे Manish Sisodia की तरफ से, जो सीधे तौर पर सवाल पूछे जा रहे हैं, जिसमें हमने आपको पहले बताया दिनेश अरोड़ा जो एक अहम कड़ी है, जो सरकारी गवाह बन चुके हैं, उन्होंने बताया किस हिसाब से इस पूरे मामले में बड़े-बड़े नेताओं की अगर बात की जाए तो वो शुमार हैं इसमें। संजय सिंह का भी इसमें नाम सामने आ रहा है, किस प्रकार से Delhi के जो कारोबारी हैं उनसे पैसा लेकर के चुनावी फंडिंग के नाम पर पैसा लेने की अगर बात हो तो उसमें भी अब संजय सिंह का नाम आ रहा है, इसलिए संजय सिंह अब बौखलाए हुए दिखाई दे रहे हैं, कह रहे हैं गिरफ्तार करना है हमको कर लो गिरफ्तार, अभी कर लो, आज कर लो, मुझे तीन घंटे के लिए CBI ईडी दे दो, क्योंकि ये सब जानते हैं कि धीरे धीरे अभी Manish Sisodia अंदर गए हैं, अभी इसमें नाम आया है अरविंद Kejriwal का भी कुछ दिन पहले, पहली बार ये घोटाला सामने आने के लगभग सात महीने बाद पहली बार नाम किसी का सामने आया है, वो है अरविंद Kejriwal का, जो एक अहम कड़ी है इसमें, लगातार अपने आप को कट्टर ईमानदार का सर्टिफिकेट बांटते रहते हैं। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जिसको लेकर के बेसब्री से इंतजार था, खास तौर पर अगर बात की जाए तो इसके तार जो साउथ इंडिया तक जो है वो जुड़े हुए हैं, तेलंगाना तक, क्योंकि खुद तेलंगाना के जो सीएम हैं केसीआर, उनकी बेटी के कविता, उसका भी नाम इसमें शामिल है। तो अब यहां पर दिख रहा है कि क्यों जो बीआरएस है वहां पर, जो पहले टीआरएस थी, तेलंगाना राष्ट्र समिति, अब भारत भारत राष्ट्र समिति बन चुकी है, क्यों उनको भी दर्द हो रहा है इसमें Manish Sisodia की गिरफ्तारी पर, क्यों जो है वो तेलंगाना के सीएम का स्टेटमेंट सामने आ रहा है, क्योंकि वो जानते हैं कि उनके नेताओं के भी तार इसमें जुड़े हुए हैं। तो केवल और केवल आम आदमी पार्टी इसमें शामिल नहीं है, हम बार बार आपको बता दें दर्शकों, इसमें जो बीआरएस के नेता हैं वो भी इसमें शामिल है, इसीलिए यहां पर दर्द जो है आम आदमी पार्टी के साथ उनको भी हो रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी बात, कुछ दिन पहले जो आम आदमी पार्टी कह रही थी कि BJP जो है वो Congress के साथ मिलकर के मेयर चुनाव में जो अपना मेयर बनाना चाहती है, स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य बनाना चाहती है, यही Manish Sisodia जो आम आदमी पार्टी है, इनका केस लड़ने के लिए सबसे आगे कौन गए Supreme Court में? Congress पार्टी के नेता, Congress पार्टी की तरफ से पैरवी करने वाले, वकालत लड़ने वाले अभिषेक मनु सिंघवी। ये समझना बहुत जरूरी है दर्शकों, बार बार कहा जाता है कि Congress जो है BJP की बी टीम है, लेकिन अगर यहां पर बात की जाए बी टीम कौन है, वो साफ तौर पर देखा जा रहा है Congress और आम आदमी पार्टी मिल करके जो है वो Supreme Court में जा रही है। लेकिन Supreme Court ने यहां पर साफ कर दिया है कि आप यहां पर क्यों आए, आपको जाना है पहले high court में जाओ। ये किस तरह का जो है वो ड्रामा किया जा रहा है, यहां पर अपने आप को भगत सिंह बताने का प्रयास किया जा रहा है। Manish Sisodia खुद को भगत सिंह बता रहे हैं, एक तरफ शराब घोटाला करते हैं, दूसरी तरफ जासूसी कांड करते हैं, यहां पर पॉलिटिकल स्नूपिंग की जाती है। अगर बात की जाए मीडिया पर्सन्स की, अधिकारियों की, विपक्ष के नेताओं की जासूसी करवाई जाती है, बड़े-बड़े जो पुराने यहां पर इंटेलिजेंस के लोग हैं उनको शामिल कर करके।
और उसके बाद यहां पर आकर के कहते हैं कि हम तो कट्टर ईमानदार हैं। स्वाति मालीवाल वो कहती है मैं पंद्रह साल से जानती हूं इनको, ये बेचारे अच्छा काम कर रहे हैं। कौन सा अच्छा काम किया है Delhi के लिए? शराब घोटाले में अगर बात की जाए तो अपने दोस्तों का, कारोबारियों का यहां पर जो है एक सौ चौवालीस करोड़ रुपए का लोन माफ करने की बात है। बहरहाल अब देखना होगा, ये यहां पर चार मार्च तक के लिए जो है कस्टडी दी गई है। इस बीच जो राहत के लिए जा रहे थे Manish Sisodia की Supreme Court से राहत मिल जाएगी, उल्टा यहां पर Supreme Court से फटकार मिली है Manish Sisodia को। यहां मत आइए, जाना है तो high court में जाइए, वहां पर जाकर के जो है अनुच्छेद बत्तीस का इस्तेमाल कीजिए, सीधे यहां पर मत आइए, आपको रूल नहीं मालूम है क्या? तो ये एक बेसिक सी चीज, आप निचले अदालत से ही जो है शीर्ष, शीर्ष अदालत तक पहुंचते हैं, लेकिन शायद आम आदमी पार्टी उस चीज को भी अपनी राजनीति में भूल चुकी है। बहरहाल इसको लेकर अब आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।